हाय फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप? आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि ए केयर किट लेने का सही तरीका क्या होता है और इसको लेने से पहले हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, क्या सावधानियाँ रखना है और किस मेथड से हमको ये टैबलेट लेना है और टैबलेट लेने के बाद में हमारे पीरियड्स कब शुरू होते हैं और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं और बेनिफिट क्या होते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आप एंड तक देखें। कई लोग वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं और फिर आधी चीज़ें नहीं समझ में आती है तो वो हमें कमेंट्स करते हैं कि ये टैबलेट कब लेना है, किस टाइम लेना है। तो आप ऐसा ना करें। सबसे पहले हम देखते हैं कि इस किट को हम लेते क्यों हैं। ये एक अबॉर्शन किट होती है जो कि अनचाही प्रेगनेंसी को रिमूव करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। जब भी आपको अनचाही प्रेगनेंसी हुई है या आप उस प्रेगनेंसी को नहीं रखना चाहते हैं, आ, कई कपल्स होते हैं जिनको कई प्रॉब्लम्स होती है तो नहीं रखना चाहते या वो अभी बेबी प्लान करना नहीं चाहते या उस वो इस लायक नहीं है, तो हम उस बेबी को नहीं रख सकते हैं। ओके, तो जब भी आपका पीरियड मिस हुआ है और आप उस मंथ में फिजिकल हुए हैं तो आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना चाहिए। प्रेगनेंसी टेस्ट की दोनों लाइनें डार्क आती है तभी आप इस टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। कई पेशेंट बहुत जल्दी करते हैं, जैसे उन्होंने प्रेगनेंसी टेस्ट किया, एक लाइन डार्क और एक लाइन लाइट आई तो भी वो टैबलेट खा लेते हैं। तो कई बार ये टैबलेट अच्छे से काम नहीं करती हैं। तो आपको पाँच दिन, चार दिन या वन वीक का और वेट करना है। अगर आपके प्रेगनेंसी टेस्ट में एक लाइन लाइट आ रही है तो आपको थोड़े समय और वेट करना चाहिए। जब दोनों लाइनें आपकी डार्क आ जाए तब आप इस किट का यूज़ कर सकते हैं। ओके, आ, सबसे मेन बात मैं आपको कहना चाहूँगी कि जब भी आप कोई भी टैबलेट लेते हैं तो आपको बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना है। अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे तो हमारी भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके आप जो भी प्रॉब्लम है आप हमारे साथ में शेयर कर सकते हैं। ओके, कई लोग ऐसा करते हैं कि केमिस्ट की शॉप पे जाते हैं, वहाँ से आपने टैबलेट ली और ला करके खा ली, तो ये काफ़ी रिस्की भी होती है। तो आपको ऐसा नहीं करना है। एक बार ये आप डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें ताकि आप, आप अगर आपके साथ में ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप घबराएं नहीं, क्योंकि डॉक्टर पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं कि क्या-क्या इससे हो सकता है। ओके, आ, तो जब आपको कंफर्म हो गया कि प्रेगनेंसी है और दोनों लाइनें प्रेगनेंसी टेस्ट में डार्क आ रही है तब आप इसको ले सकते हैं। ओके, लेने की सही मेथड क्या होती है, जिससे इसमें पांच टैबलेट आपको मिलती है। ठीक है, जब आप इसको ओपन करते हैं तो सबसे बड़ी वाली टैबलेट आपको फर्स्ट डे लेना है। ओके, यानी कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रही हूँ आपको कि जैसे आपने एक तारीख से टैबलेट लेना शुरू किया तो आपको दिन के टाइम लेना है। जैसे आप मॉर्निंग में ले, मॉर्निंग में आपने नौ बजे ली एक तारीख को, ठीक है। पहली टैबलेट जो सबसे बड़ी वाली होती है मिफेप्रिस्टोन की, वो सबसे पहले दिन लेना है, ओके। पहली टैबलेट लेने के बाद में आपको आ, कोई भी आ, ना साइड इफ़ेक्ट ना कोई रिएक्शन कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि वॉमिटिंग, ना पेट दर्द, ना चक्कर, घबराहट, ना पीरियड शुरू होना। बहुत कम फीमेल्स ऐसी होती है जिनको पहली टेबलेट लेने के बाद में ब्लीडिंग स्टार्ट होती है, वो बहुत कम होती है। हाँ, कई पेशेंट हमें कमेंट्स करते हैं कि मैम हमने पहली टैबलेट ले ली और हमें कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दिखाई दे रही है, तो आप थोड़ा वेट करिए पीरियड्स के लिए। फिर हमको नेक्स्ट डे यानी कि दो तारीख को उसी समय हल्का सा नाश्ता करना है। अगर नाश्ता करने में आपको जी घबरा रहा है, पलटे जैसा लग रहा है, तो फिर आपको क्या करना है, वॉमिटिंग के टेबलेट लेना है। वॉमिटिंग के टेबलेट जैसे वोमिकाइंड, वोमिलास्ट, ऑनडेम, कोई से भी आप एक टेबलेट ले सकते हैं, ठीक है। लेने के बाद आपको जूस लेना है या फिर आप दूध पी सकते हैं, ओके। उसके बाद में आपको दो टेबलेट लेना है, यानी कि पानी के साथ में ओरली आप गटक जाना है, टेबलेट को चबाना नहीं है। कई बार कई पेशेंट जीभ के नीचे रखती है, पर कई पेशेंट की बॉडी सेंसिटिव होती है तो मुंह में छाले आ जाते हैं। और अगर आप रख सकते हैं और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ भी नहीं हो रहा, तो आप जीभ के नीचे भी दो टैबलेट रख सकते हैं, ओके। अब आपका सेकंड डे का डोज कंप्लीट हो गया। अब सेकंड डे का डोज लेने के बाद में आपके पीरियड्स कब शुरू होंगे वो ने, नेक्स्ट स्टेप में आपको बताऊंगी। थर्ड डोज हम कब लेंगे, तीसरे दिन यानी कि तीन तारीख को, वही समय वही प्रोसेस। अगर पलटे की इच्छा होती है तो आप टैबलेट लीजिए, जूस लीजिए, नाश्ता करिए, उसके बाद में आप दो टैबलेट और पानी के साथ में गटक जाइए, ओके। ये हो गई आपकी लेने की सही मेथड। इस मेथड से अगर आप लेंगे तो आपके पीरियड अच्छे से आ भी जाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम होगी भी नहीं और सब मटेरियल जो भी है वो क्लियर हो जाएगा, यानी कि यूट्रस एकदम क्लीन हो जाएगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ओके। अब हम देखते हैं कि हमारे पीरियड्स कब शुरू होते हैं। महिलाओं का सबसे मेन कॉमन यही सवाल होता है कि हम किट तो ले रहे हैं पर हमारी पीरियड कब आ जाएंगे। तो आप पहली टैबलेट लेंगे यानी कि एक तारीख को, तब आपको कुछ नहीं होगा, ठीक है। जब आप दूसरे दिन का सेकंड डोज लेंगे तो तीन चार घंटे के बाद आपके पीरियड्स शुरू हो जाएंगे। बहुत कम फीमेल्स ऐसी होती है जिनको पीरियड्स शुरू नहीं होते, ओके। जब आपके सेकंड डे के डोज में आपके पीरियड शुरू हो जाते हैं, उसके बाद भी थर्ड मेडिसिन आपको लेना ही है। कई पेशेंट का मुझे कमेंट्स आता है कि मैम हम, हमने सेकंड डे टैबलेट ली, हमारे पीरियड्स अच्छे आ रहे हैं तो हम थर्ड डे लेंगे कि नहीं लेंगे। वो आपको लेना ही है, वो कंपलसरी होती है, इसीलिए आपको पांच टैबलेट दी जाती है, ओके। तो तीसरा डोज आपको बिल्कुल छोड़ना नहीं है, मिस नहीं करना, उसको लेना है, ओके। अब आपके पीरियड शुरू हो जाते हैं तो पहले तो पीरियड जैसे ही आते हैं हल्के हल्के, फिर धीरे धीरे करके समय के साथ बढ़ते हैं और क्लोट्स आने लग जाते हैं।
तो आपको घबराना नहीं है, एक दिन में पाँच छः पैड भी गंदे हो रहे तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ये नॉर्मली होता है। क्योंकि पीरियड से हैवी ब्लीडिंग होती है तो आपको इसको देख के घबराना नहीं है। कई बार बड़े बड़े क्लोट्स भी आते हैं पीरियड के, यानी कि ब्लड के साथ में, और कई बार हल्के फुल्के छोटे छोटे क्लोट्स भी आते हैं। ये आपकी प्रेगनेंसी के टाइम पे भी डिपेंड करता है कि आपकी प्रेगनेंसी कितने समय की है, ओके। अब हम देखते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट हमें क्या-क्या दिख सकते हैं। जैसे ये आप टेबलेट लेते हैं, पहले टेबलेट लेंगे तो कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते, पर जैसे आप छोटी टेबलेट जो चार टेबलेट होती है, दो दो करके हमें लेनी होती है मिसोप्रोस्टल की, वो लेने के बाद में आ, क्या होता है, पेट में बहुत तेज़ दर्द होता है। अगर आपको असहनीय पेट दर्द होता है, कमर में भी दर्द है, अगर आपको फीवर भी आ गया साथ में और लूज मोशन भी हो रहा है, अगर लूज मोशन होते हैं आपको तो आप ओ आर एस बना के पी सकते हैं या घर में नमक शक्कर का घोल बना के पी सकते हैं और आपको रेस्ट करना है, ओके। और अगर बहुत ज़्यादा लूज लूज मोशन हो रहे हैं, आठ दस हो गए, पंद्रह हो गए, तो फिर आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखाना चाहिए और वहाँ आपको डॉक्टर ड्रिप लगाएंगे, आईवी देंगे ताकि आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस ना लगे और लूज मोशन आपके बंद हो जाए, ठीक है। आ, दूसरी बात, अगर आपको पेट दर्द असहनीय होता है तो फिर आप उसके लिए टैबलेट ले सकते हैं। जैसे पूरी बॉडी में भी पेन है, हाथ पैरों में दर्द है, सिर दर्द है, फीवर भी है, पेट में भी दर्द है, तो ऐसी कंडीशन में आप ब्रूफेन 400 सौ एम जी की एक टैबलेट ले सकते हैं, एक सुबह एक शाम को आप ले सकते हैं। और अगर आपको हाथ पैरों में दर्द नहीं हो रहा, बॉडी में पेन नहीं है, ओनली लोअर एब्डोमिनल पेन है, तो आप ड्रोटिकाइंड एम टैबलेट आप ले सकते हैं। इसका पीरियड पे कोई असर नहीं पड़ता है, ये पीरियड में सेफ होती है, पीरियड जैसा आना है वैसा आएगा, बाकी आपका दर्द इससे कम हो जाएगा। छः घंटे के बाद में फिर आप अगर फिर से दर्द होता है तो एक टेबलेट फिर से आप रिपीट कर सकते हैं, ओके। अब हम साइड इफ़ेक्ट के बारे में देखते हैं कि आपको साइड इफ़ेक्ट में पेट दर्द हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, फीवर हो सकता है और कई बार आपको हेवी ब्लीडिंग हो सकती है। अगर हेवी ब्लीडिंग हो रही, इतनी ब्लीडिंग हो रही है कि आप खड़े हैं, ब्लड बह रहा पानी के जैसा, तो आपको तुरंत हॉस्पिटल में जाके एडमिट होना है। और ऐसी कंडीशन में आपको सफाई की ज़रूरत होती है, यानी कि डीएनसी सर्जिकल एबॉर्शन आपको करवाना पड़ता है। कई बार आ, बहुत हेवी ब्लीडिंग होती है जो कि हम दवाइयों से कंट्रोल नहीं कर सकते, तो ऐसी कंडीशन में हमको क्यूरेट करके उसको रिमूव करना पड़ता है। तो अगर आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो एक बार ही आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर ले और जैसा डॉक्टर बोले वैसा आप कर लीजिए। आपको घर में बैठ के वेट नहीं करना है। और अगर नॉर्मली ब्लीडिंग हो रही तो आप इंतज़ार करिए। और ये ब्लीडिंग कितने दिन तक चलती है, देखिए ये डिपेंड करता है कि आपकी प्रेगनेंसी का समय कितना है। और जैसे कि आपकी बी सॉरी आपकी प्रेगनेंसी तीस दिन की है, चालीस दिन की है, पचास दिन की है, ठीक है, तो आपकी ब्लीडिंग सात आठ दिन, दस दिन, बारह दिन तक तो नॉर्मली होती है। आ, सात छः सात दिन तक तो अच्छी हेवी ब्लीडिंग होती है, यानी कि कभी ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है, कभी टुकड़े भी साथ में आते हैं, कभी ब्लड्स आता है, और आठ नौ दिन में जाके ब्लीडिंग कम हो जाती है, बारह दिन तक ये स्टॉप हो जाती है। अब आप कंफर्मेशन कैसे करेंगे कि आपका जो अबॉर्शन था वो कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ? तो जब भी आपकी ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है पूरी तरीके से, तो उसके वन वीक के बाद में आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख लीजिए। अगर आपको प्रेगनेंसी टेस्ट में एक लाइन डार्क और एक लाइन लाइन लाइट शो हो रही है तो इसका मतलब है कि आपकी प्रेगनेंसी समथिंग एबॉर्शन आपका कंप्लीट हो चुका है। या फिर अगर आपको दोनों लाइनें डार्क आ रही है तो एक बार ही आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, अल्ट्रासाउंड करवाने की ज़रूरत है फिर कि दोनों लाइनें डार्क आने का क्या कारण है। अगर आपको हेवी ब्लीडिंग हो गई तो भी तो अल्ट्रासाउंड करवाएंगे, उसमें क्लियर हो जाएगा कि अंदर कुछ क्लोट्स तो नहीं बच रहे हैं या यूट्रस एकदम क्लीन है या नहीं है। अगर थोड़े बहुत क्लोट्स बच जाते हैं, जैसे चार पाँच एम एम, दस एम एम, इतने क्लोट्स बच जाते तो ये कई बार मेडिसिन से भी क्लियर हो जाता है। तो आप अपने डॉक्टर से बात कर लीजिएगा, और अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही तो हमसे भी आप कंसल्ट कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम है वो आप हमसे शेयर कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इसका बेनिफिट क्या होता है। इसका सिर्फ यही बेनिफिट होता है कि आपको जो अनचाही प्रेगनेंसी हुई है ये टर्मिनेट यानी कि रिमूव हो जाती है। ओके, आ, कई महिलाओं के मन में ये सवाल होता है कि हम किट खा रहे हैं या मेडिसिन खा रहे हैं तो हमें क्या परहेज रखना है। तो आपको परहेज में खटाई बिल्कुल भी नहीं खाना है। अगर आपके पीरियड अच्छे से नहीं आ रहे, खुल के नहीं आ रहे, तो हल्दी वाला दूध पीना है सुबह शाम आपको दो टाइम, एक कप भी पी सकते हैं, आधा ग्लास भी आप पी सकते हैं। उसके बाद में आपको लाइट खाना खाना है, बहुत ज़्यादा हेवी खाना नहीं खाना है, खाली पेट नहीं रहना है, आ, कुछ ना कुछ आप खाते रहिए ताकि आपको कमजोरी ना लगे। और अगर आपको पहले से ही आ, खून की कमी है तो आपको आयरन टॉनिक लेना चाहिए साथ में, वो आप अपने डॉक्टर से बात कर लीजिएगा, डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे, तो आप उसको भी लेना शुरू करिए साथ में। ये वीडियो देखते टाइम अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।